आप सभी गोजय रिशाम, कैसे आप सब उमईर कटे से वच्छे होंगे प्रेम्यो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि बाबा हनुमान की गदा को सुद्ध कैसे करें, शित कैसे और बाबा हनुमान की समर्ष्ट सकतियों को इस गदा में कैसे ताकि ये है गदा अमारी और अमारे घर की हर प्रकार की गंदी सक्तियों से, भूत प्रेतों से, हर प्रकार के कष्टों से और बिमारीयों से हमारा वै हमारे घर का बचाओ करें और इस गदा के रूप में खुद बावा हनुमान हमारे घर में विराज़मान हो जाएं संपुर्ण जानकारी एक ही वीडियो में देने की कोशिस करेंगे सबसे पहले बात आती है कि कहां से लेकर आएं इस गदा को तो आप देखिए वैसे तो किसी भी मंदिर से लेकर आ सकते हो ओनलाइन भी बंगवा सकते हो अगर कोई लिंक हमें मिला तो हम ओनलाइन नीचे डिस्क्रिप्सिन में लिंक डालते हैंगे आप वहां से ओडर कर सकते हो बाकि अगर आप महदीपूर जाते हो तो वहां से ले आना साला सरधाम जाते हो तो वहां से ले आना अगर आप पहले कभी मेंदीपुर नहीं गए हो तो आप वहां मत जाना फिर आप साला सर धाम जाना अब फोर अग्जम्बल मान लेते हैं हम साला सर धाम गई हुए है तो बाहर दुकानों से इसको आप खरीद लेना आप अपने योगेता अनुसार छोटी बड़ी ले सकते हो अब जब आप इसको खरीदो तो सामने वाला गोजब दे सो रुपए तो उसको सो रुपए दे दो यह मत बोलना असी कर ले ना दे दो जो उसने मांगा है उसको वू दे दो फिर इसको लेकर आप लाइन से होते करने आए हैं घर जाएंगे हम इसको यहां रख नहीं सकते हम अंदर ले कर जाएंगे नहीं मना करेंगे जैसे ही आप बाबा हन्वान के सामने पहुंचो वहां जाकर क्योंकि सामने खड़े ओपर इतना समय नहीं मिलता बेड़ भार वाली जगर उतती है तो लाइन में लगे लगे वता देना बाबा मेरा नाम यह है पिता पती का नाम यह है इस जगर का स्थाइन वास्व विशेश कर अगर पुरुस यह काम करेंगे तो ज़्यादा अच्छा पुरुसों के लिए बाकि जिन महिलाओं ने बाबा हनवान को अपना भाई या अपना पुत्रमान रखा है वो भी कर सकती है यह काम ना करें मेरी प्रात्मा है आप से ज़्यादा पुरुस करें यह काम और अगर कोई महिला इस वीडियो को देख रही है तो आप अपने पत पत्वी कर सकती को महसूस किया है और आप गदा सवरूप में हमारे साथ हमारे घर चलिए जब बाबा के बिल्कुल सामने आओ तो दोन्यों हाथ उपर करके बाबा को दिखाओ इसको और बाबा के साथ संपरक बना कि कहू बाबा से बाबा हनमान आप तो ग्यान शिरोमनी है वीर शिरोमनी हैं भगत शिरोमनी हैं सरनागत वच्सल हैं सरण में आय हुए का त्याग धी करते बगवान स्री राम और माता जानकी के चरनुबा ध्यान करते हुए हम आपसे टार्तना करते हैं कि आप इस गदा के अंदर विराजमान हो जाएए और अमारे गर की जो अमारे इस सालासर धाम में कर दीजिए जिस दाम पर गए हो उस दाम का नाम लेना है आपको उसके बाद वहाँ आपको और कुछ मिले ना मिले दान पातर जरूर मिल जाएंगे दान पातर छुआओ जैसे ये दान पातर है उसके साथ स्पर्स करवाओ जब आप ऐसे सपर्स करवाओगे ये बाबा की तरफ होगा इनका मुख और बोलना बाबा सामिल हो जाईए विराजमान हो जाईए इसके अंदर उसके बाद वहां से आप इसको जब तक घर लेकर आपते हो तक पूर्ण सुदता का ध्यान रखना आपकी जिन्नेवारी होगी किसी भी प्रकार की असुद्धी यहां नहीं चाहिए कोई बिल्डी सिग्रेट कुठा खाते हो बिल्कुल भी नहीं ऐसा नहीं करना है अगर बिल्कुल ही ज़्यादा है नहीं रुका जाता तो आप उस समय इसको सपर्स नहीं करोगी पूर्ण सुदता के साथ अपने घर लेकर आओगी घर लाने के बाद जो भी आपका मंदर है वहां आप बैठ जाएगी निच्य आसन होना जरूरी है और उस समय महीं मैं यह कहूंगा कोसिस यह करिए कि वह दिन का समय हो रात का ना हो मान के चलिए आप रात को घर पहुँचे हैं तो उस रात को तो ऐसे ही व्राजवान करवा दोगा ठीक है बस ऐसे ही अगली सुभाई ये काम कर दीजिए कौन सा काम अपने घर के मंत्री में जो भी देवी देवता आपने बैठाई हुए हैं उनके सामने इस गल्दा को रख दीजिए अब आपको पंचामरत से सनान करवाना पड़ेगा पंचामरत से नहीं करवा सकते गंगा अधर से सनान करवा ठीक है रख दो यहां फिर संकल्ब लेना है आपको जैसे ही आमारे पास जल है राइड हैंड में जल लोगे वह जबता के मिर्यर मोड के कारणा कोई लेफ्ट एंड नजर आए लेकिन ये मेरा राइट हैंड है यहां आपको संकल्ब लेना है बाबा अन् हनुमान गदा रूप में विराजमान होकर आए हैं और आप इस घर में इस परिवार में और अपने जो कुल देवी कुल देवता पित्र हैं उनको भी अपने साथ लेकर इस गदा को शिद्र कर दीजिए जागर्ट कर दीजिए हमारी प्रातना है ऐसा बोलके आप नीचे के जल चोड़ दोगी जब आपने जल चोड़ दिया संकल कुआ अब दोबारा से जल दोगी दोबारा से जल लगी बोलना है बाबा हनुमान आप मेरी सुरक्षा करना ताकि मैं इस गदा को जागर्ट करता हूं और आप अपने उपर से फेली लगाओगे अब आपका सुरक्ष नए जलाते तो आपके पास कपूर होगा आप कपूर जलाएगी जैसे ही कपूर जलाकर आप रखोगे तो ये जो विदी है ये सिंपल विदी है सिर्फ गदा जागर्ट होगी आपके घर का काम करने के लिए थोड़ा मोटा काम ज्यादा नहीं लेकिन आप इसको पूर्ण लूप से जागर्ट करना चाहते हो एक प्रकार की शिध्धी करना चाहते हो तो एक मंत्र है वह मंत्र आपको करना हुआ निचे डिस्क्रिप्शन में हिंदी में लिख दूँगा वह मंत्र वो उस मंत्र की आपको हर्रोज 1 केया कमाला करनी होगी अगर हर रोज दिपक जला सकते हो, दिपक जलाओ, दिपक नहीं जला सकते हैं, कपूर जलाओ, लेजी हम यहां कपूर जला के आपको दिखाते हैं, यह कपूर हमने यहां जला लिया है, बाबा हन्मान को हमने विराजवान कर लिया है, जब हम कपूर जला के यह काम करेंगे, क और दूसरे हाथ में हम गदा रखेंगे यह हमने ऐसे रखा बाकि माला कैसे चलाई जाती है इसके उपर भी वीडियो बनाई जा चुकी है गोंख़ी के अंदर हमने माला रखी दाएं हाथ में माला चलेगी बाएं हाथ में आपके पास बाबा हनवान का गदा रहेगा और ध्यान आपका या तो अपने दिपक पर या बाबा हनवान की तरफ रहना चाहिए और आप माला चलती रहना चाहिए जैसे ही लगे कि माला एक माला हमने कर ली है मंतर की अब मंतर याद तो होगा नहीं इतनी जल्दि आपको तो जो फोन में दिया हुआ है या तो आप उसको किसी चीज पर लिख लेना या उसका स्क्रेन सोट ले लेना और सामने रख लेना मंतर को बढ़ो बाबावी तरफ देख लेना ऐसे कटकी एक माला करनी है तो जब एक दिन दो दिन करोगे तो वो मंतर याद हो जाएगा उसके बाद आप उसमें देखने की ज़रूट नहीं पड़ेगी फिर आप वा मंतर याद हो जाएगा और जैसे ही माला कंप्लेट हुई उसके बार माला को निकाल लीजिए गोमुखी को यहां लाजमान करवा के माला को आप अपने गले में दारण करेंगे गले में माला दारण की अपने हाथ मीशे रखा और 11 बार जो दिपक जल रहा है उसके उपर आप कलोकवाईज गुमाओगे जैसरी राम जैसरी राम जैसरी राम ऐसे बोलकर 11 बार गुमाओगे फिर हाज जोड़कर बाबा हनुमान से प्राथना करोगे कि है हनुमान जी महराज इस गदा को जागर्थ कर दीजिये आप जागर्थ से रूप में विराजमान हो जाएए हमारी हमारे परिवार की घर की हर परकार से रक्षा करने के लिए आप अमेशा मेशा के लिए जागर्थ से रूप में विराजमान हो जाएए जब आप ऐसी प्राटना करोगे अनुने विनाय करोगे तब बाबा हनमान खूस होंगे और इन 11 दिनों में एक तो आपका ये मक्तर शिद्ध हो जाएगा दूसरा आपका गदाशिद हो जाएगा और तीशरा आपका जो आसन है वो सिद्ध हो जाएगा और बाबा हनमान की पोजटिव किरने आपके घर में चारो तरफ फैल जाएगी आपको ये लगातार 11 दिनों तक करना है सुबह भी कर सकते हो, शाम को भी कर सकते हो जो आपको समय मिलता है अगर पहले दिन सुबह कियां तो हर भूज गयारा दिन सुबह ही करना है शाम को किया तो स्वाही तो जब ही करना है जब आप ये काम करोगे तो उस समय पर ये गदा जागर्थ हो जाएगी तो हमने आपको प्रेक्टिकल कर के दिखाई है फिर आप इसको यूज कैसे करें अब मान के चलो घर में किसी को सारी रिक बीड़ा है या कोई भूत प्रेटी बीड़ा बाहर का कोई काम मत करना बाहर काम करोगे नुकसान में आ जाओगे पता नहीं सामने वाले के अंदर कितनी बड़ी negativity होगी और वो आपकी सत्ती को खा जाएगी या दर्णा भाई यो की negativity भी बहुत परकार की होती है यहां आपने एक सिंपल तरीके से सिर्फ गदा को जागट किया अपने घर का काम चलाने के लिए अब मान के चलो किसी के सरीर में कोई दर्द है तो इस गदा को उठाओ या फिर उसे अपने घर के मंदल में बठाओ घर के वैक्ति को ही मान के चलो उसके सर में दर्द है तो उसके सर से स्पर्स करवाओ और बाबा से प्राटना करो बाबा इनके सर का दर्द ठीक करिए उनके सर से स्पर्स करवाओ इस गदा को और जो मंतर आपको दिया था वो मंतर 11 बार बोलकर फूक मार दो और ऐसे ऐसे 11 बार उसको स्पर्स करवाओ तो जो उनका दर्द होगा वो भाग जाएगा कोई negativity है उनके अंदर तो इसको स्पर्स करवाओ और फिर 11 बार मंतर पड़ो ऐसा आप करोगे तो उनकी negativity देरे देरे कम होगी यह नहीं एक साथ बाग जाएगी ना अगर किसी के अंदर negativity है तो उसको लगाता है पांच दिन गदा से जहरा लगाओ लेकिन जहरा लगाने के बा कम से कम आधा किलो अनाज या तो थोड़ा बहुत पक्सियों को डाले या किसी गवसाला में दान दे या किसी गरीब को दान दे हर रोज पांच दिन जाड़े चलेंगी पांचो दिन आधा आधा किलो कम से कम बताया है आधा किलो तो कम से कम आधा किलो अनाज आपको दान कर की तो उसका भार आपके उपर आजाएगा जिसने जहडा लगाया था उसके उपर भार चड़ जाएगा ना तो वो ठीक होगा उल्टा उसकी सक्ति आपको परेशांग कर देगी याद रख लेना घर के वैक्तियों के अलावा बहर की किसी वैक्ति को उपर जहडा मत लगाना अगर आपसे कोई मिलता है तो वो सिर्फ अपने स्वार्थ पूर्ति के लिए मिलता है उसको आपसे कोई लेना देना नहीं है आपके पास जो सक्तियां जो सिद्धिया है उससे लेना देना है उसको इसलिए बाहर के लोगों से बचो सिर्फ गर के लोगों का परवन बताद कुछ नहीं करूंगा नहीं करूंगा मेरे पार अब क्यांकर ना करो पूँछ करो मुझे कोई फर्क नहीं पढ़त तो आपको रास्ता बता दिया इस रास्ते से आप अपनी घर की चीज़ों को जागत करो और आगे काम लेट चले जाओ अब इस वीडियो को अन्य लोगों तक पहुचाने की जिम्मेदारिया यह जो ज़्या दोखी है ना उठा करें इस वीडियो उसके सामने रख दो ले भाई तेरे गड़ की बूत परेट भी बाग जाएगी गदा भी सीद हो जाएगी मंतर भी सीद हो जाएगा कर ले काम अगर वो यह काम नहीं कर सकता तो इसको ठीक होने का अधिकार भी नहीं है भाई आई बात समझ में अब इस वीडियो को अन्य परेमियो के साथ साजा करेंगे फेस्बूक पर देख रहे हैं यूटूब पर देख रहे हैं आपका अपना परिवार है बने रही जुबे भी जैस्री नाम